नमस्कार, मैं हूं आपके साथ ANANYA KARAN और आप देख रहे हैं tecnia TV. आज हम बात करने जा रहे हैं भारत और न्यूजीलैंड के बीच चल रहे टेस्ट सीरीज के बारे में। कानपुर के ग्रीन पार्क स्टेडियम में पांचवें दिन खराब रोशनी आने के बाद भारत और न्यूजीलैंड के बीच मैच हुआ ड्रॉ। रचिन रविंद्र और एजाज पटेल आखिरी दो बल्लेबाज थे जो अंत तक क्रीज पर टिके रहे। रविंद्र जडेजा 40 रन देकर 4 विकेट लेने के आंकड़े के साथ भारत के लिए सर्वश्रेष्ठ गेंदबाज रहे, जबकि रविचंद्रन अश्विन ने 3 विकेट लिए। न्यूजीलैंड के लिए टॉम लैथम ने सबसे ज्यादा 52 रनों की पारी खेली। सलामी बल्लेबाज ने दूसरे विकेट के लिए विलियम सोमोवेल के साथ 76 रन भी जोड़े। इस बीच अश्विन ने अपने नाम एक और उपलब्धि जोड़ी। वो अनुभवी स्पिनर हरभजन सिंह को पीछे छोड़ते हुए टेस्ट क्रिकेट में भारत के तीसरे सबसे अधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज बन गए। अश्विन के अब भारत के लिए 80 टेस्ट मैचों में 419 विकेट हो गए हैं। अनिल कुंबले 619 विकेट के साथ उस टैली का नेतृत्व करते हैं। इसके बाद कपिल देव के 434 विकेट हैं। मुंबई के फेमस वानखेड़े स्टेडियम में शुक्रवार से शुरू होने वाले दूसरे टेस्ट में दोनों टीमें आमने-सामने होंगी। नियमित कप्तान विराट कोहली टीम में शामिल होंगे और मुंबई में टीम की कप्तानी करेंगे, जबकि भारतीय टीम प्रबंधन के लिए यह तय करना कठिन होगा कि किसे ड्रॉप किया जाए, क्योंकि श्रेयस अय्यर पहली पारी में अपने पहले शतक के साथ दूसरी पारी में अर्धशतक बनाकर दोनों पारियों में भारत को बचाने में सफल रहे हैं। आज के लिए बस इतना ही। स्पोर्ट्स की हर खबर के लिए जुड़े रहें हमारे साथ।